आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा सीरम जिसको आप खुद से तैयार कर सकते हैं, वो भी नारियल तेल से। स्किन पर अगर बहुत ही ज़्यादा कालापन हो गया है, झुर्रियाँ झाइयाँ बढ़ते जा रहे हैं, उम्र से काफ़ी अधिक दिख रहे हैं, तो नारियल तेल से बनी हुई ये सीरम आप लोगों को बता रही हूँ, जिसमें नारियल तेल में कुछ चीज़ों को मिक्स करके ये सीरम तैयार कर लेना है, जिसको लगाना है हर रोज रात में सोने से पहले। स्किन एकदम टाइट जवा और खूबसूरत दिखने लग जाएगी, लूज स्किन की समस्या दूर होगी, स्किन पे जो झुर्रियाँ पड़ रही हैं, pigmentation बहुत ही ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, उन सबसे आपको छुटकारा मिलेगा। रूखी सूखी डल और बेजान स्किन में एक नई जान और एक नया चमक आपको देखने को मिलेगा। स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लोइंग ब्राइटनिंग हो जाएगी, व्हाइटनिंग भी दिखने लगेगी। साथ ही बता रही हूँ किस तरीके से आप अपना फेस क्लीन अप कर सकते हैं घर पे स्किन को तेजी से चमकदार, ग्लोइंग और बेदाग बनाने के लिए, झुर्रियाँ झाइयाँ कालेपन को दूर करने के लिए। और ये सीरम सचमुच बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है। तो आज की होम रेमेडीज पूरा देखिए किस तरीके से इसको बनाना है और लगाना है। और हाँ फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए आप लोग के साथ शेयर करते हैं आज की होम रेमेडी, जिसके लिए हमने चेहरे को धो लिया है सिर्फ नॉर्मल पानी से और ग्लो आप देख पा रहे हैं। तो ये सीरम हम लगाएंगे, लेकिन उससे पहले अपने फेस का हम अच्छे से क्लीन अप करेंगे, जिसके लिए हमें लेना है आधा टमाटर का टुकड़ा। बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है हमारे स्किन के लिए, झुर्रियाँ झाइयाँ कालापन को दूर करता है, इंस्टेंट पे चमक, इंस्टेंट चमक लाता है स्किन पे। साथ ही इसमें थोड़ा सा हमने कॉफ़ी पाउडर ऐड कर लेना है। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा बेसन मिला लेंगे, जिससे स्किन अच्छे से साफ हो जाए। स्किन से कालेपन और मैल, डर्ट, डस्ट जो भी होती है ना स्किन की प्रॉब्लम, उसको दूर करने में बेसन काफ़ी ज़्यादा बेस्ट होता है। इस पर थोड़ी सी हनी ऐड कर लेंगे और थोड़ा सा रोज वाटर डाल करके इससे हम अपना फेस क्लीन अप करने वाले हैं। और इससे आप हर रोज़ भी अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं। एक अच्छा सा फेस वॉश के जैसे है, आपको कोई भी खर्चा वगैरह नहीं लगने वाला है और ना ही कोई केमिकल है, ना कोई साइड इफेक्ट है और आपकी स्किन की समस्याएं जो है बहुत तेज़ी से दूर होती हुई नजर आती है। टमाटर काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण के साथ विटामिन c प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। साथ में ये अच्छा सा जो है ना इसमें ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज भी पाई जाती है, जो स्किन को डीप क्लीन करती है, ब्लीच के जैसे वर्क करती है, स्किन पे इंस्टेंट ग्लो लाती है और स्किन के जो झुर्रियाँ झाइयाँ है ना, डार्क स्पॉट्स जो पड़ने लग जाती हैं, उनको दूर करने में मदद करती है, झाइयाँ को तेज़ी से ख़त्म करती है। तो अगर आप भी इन स्किन प्रॉब्लम से परेशान हो रहे हैं ना, तो इस तरीके से टमाटर का यूज करके देखिए अपने स्किन पे काफ़ी फ़ायदा दिखेगा। साथ ही डार्क डार्क सर्कल्स जो हो जाते हैं ना, उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। तो हल्के हाथों से मसाज करना है और जो टमाटर का जूस है उसको हमने निकाल करके फिर ले करके उससे हल्के हाथों से हमने इस तरीके से मसाज करनी है, जिससे स्किन की जितने भी समस्याएं हैं वो दूर होगी, स्किन पे तेज़ी से चमक, निखार और ग्लो आएगा। और इस तरीके से हमें दो चार मिनट के लिए करनी है। जितने भी स्किन पे डर्ट, डस्ट, मैल है, कालापन है, टैनिंग जो हो जाती है, धूप का कालापन और जो डेड सेल्स पड़े होंगे वो सब निकल जाएगा। और बेसन हमारे स्किन को अच्छे से एक्सफोलिएट भी कर देता है, स्किन से झुर्रियाँ झाइयाँ को ख़त्म करने में काफ़ी हेल्प करता है और स्किन को एकदम शीशे के जैसे चमकदार बनाता है। तो हो गया हमारा फेस क्लीनअप और इसको हम रिमूव कर ले रहे हैं नॉर्मल पानी से। आप चेहरे को धो सकते हैं, साफ कर सकते हैं। उसके बाद चेहरे को सुखा लेना है, फिर उसके बाद हम जो नारियल तेल से सीरम बनाए हैं उसको अप्लाई करेंगे। तो किस तरीके से सीरम हमें अग-, अ, लगानी है वो बता रही हूँ आप लोगों को। सचमुच बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसको आप नारियल तेल से बनी हुई सीरम कह लीजिए या फिर कोकोनट क्रीम कह लीजिए, बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। वैसे तो नारियल तेल हमारे स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होता है। स्किन से अ, कालापन को दूर करने के साथ साथ स्किन से ड्राइनेस को ख़त्म करने में हेल्प करता है। स्किन पे जितनी भी समस्याएं होती हैं उसको दूर करता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, एक अच्छा सा एंटीबायोटिक हमारे स्किन के लिए, जो कि एंटी फंगस गुण भी होते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा ऐसे बेनिफिट्स हमारे स्किन को देता है ना, सचमुच आप बना करके इस क्रीम को देखिए, इस सीरम को, तो बहुत अच्छा सा फ़र्क दिखेगा अपने स्किन पे। फिर इसमें हमने दो चम्मच रोज वाटर ऐड करना है, दो चम्मच रोज वाटर, दो चम्मच कोकोनट ऑयल मिला लिया। अब इसमें हमें लेना है शुद्ध बादाम का तेल, आधा एक चम्मच के आसपास। अगर आपके पास शुद्ध बादाम तेल ना हो तो आप विटामिन ई कैप्सूल का दो तो ले लीजिए वायल। उसके बाद इसमें एक बड़ा चम्मच डाल लेना है एलोवेरा जेल, जो कि स्किन के लिए सचमुच बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। स्किन से झुर्रियाँ, झाइयाँ, कालापन, जितने भी स्किन प्रॉब्लम्स है ना, बहुत अच्छे से ख़त्म करना है। फिर इसमें हमने थोड़ी सी कैस्टर ऑयल ऐड करनी है, लगभग आधा चम्मच के आसपास। Castor oil specially dark spots को ख़त्म करने में मदद करती है, स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज रखती है, नरिश रखती है। तो अभी का जो सीज़न चल रहा है, स्किन हल्की हल्की ड्राई होने लग जाती है, तो उन सब में बहुत ही अच्छे से वर्क करने वाला है ये सीरम। तो आप भी ज़रूर बनाइएगा और इसको बना करके स्टोर कर लीजिए। आपको फ्रिज में भी रखने की ज़रूरत नहीं है। इसको बनाकर आप किसी भी क्रीम के डब्बे में भर के रख लीजिए। अच्छे से जब इसको मिक्स करते जाएंगे ना, तो इस तरीके से आपको क्रीमी सा टेक्सचर मिलेगा। आपको लगेगा नहीं कि आपने इस क्रीम को खुद से घर पे तैयार किया है। आप इसको बनाकर स्टोर कर लीजिए और हर रोज़ रात को सोने से पहले लगाइए। लेकिन इसको किस तरीके से अप्लाई करना है वो आपको बता रही हूँ, तो बने रहिएगा वीडियो में। और हाँ फ्रेंड्स, पहली बार आए हैं चैनल पे तो चैनल को भी Subscribe कर लीजिए और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है हमें। देख लीजिए किस तरीके से ये सीरम बन करके रेडी हुआ है, सच में बहुत ज़्यादा अच्छा है। और मैं तो बना करके रख ली हूँ और सभी लोग आजकल यही सीरम लगा रहे हैं हर रोज़ रात में सोने से पहले, तो स्किन अच्छे से मॉइस्चराइज रहती है, नरिश रहती है और एकदम मुलायम खिली खिली त्वचा सुबह में देखने को मिलता है। तो ये क्रीम लगा लेते हैं इस तरीके से, ये सीरम या क्रीम जो भी कर लीजिए। तो हल्के हाथों से मसाज करते हुए इसे अप्लाई करना है और अपर डायरेक्शन में लगाना है, जिससे क्या होगा, आपकी स्किन की जितनी भी डलनेस है वो ख़त्म होगी, स्किन पे जो झुर्रियाँ फाइनेंस हो जाती है वो ख़त्म हो जाएगी, लूज स्किन की समस्या दूर होगी। और लूज स्किन होने से क्या होता है ना, उम्र से काफ़ी अधिक दिखने लग जाते हैं और स्किन ढीली पड़ जाती है, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दिखेगा इस सीरम से। आप इस तरीके से अगर मसाज करके लगाएं तो।
और कुछ मसाज के स्टेप आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ, तो आप वो फॉलो करके अपना सेल्फ मसाज कर सकते हैं, अपना फेस योगा कर सकते हैं, फेस लिफ्टिंग कर सकते हैं। तो इस तरीके से इस सिरम को, इस क्रीम को बना करके आप रखिए। हर रोज़ रात को सोने से पहले अप्लाई करना है। दो चार पाँच मिनट के लिए तो हल्के हाथों से मसाज ज़रूर दीजिए और आप चाहे तो पूरी रात इस सीरम को लगा करके रख सकती हैं, नहीं तो आप उतनी कंफर्टेबल नहीं है तो आप रोज़ वाटर से इसको रिमूव कर सकते हैं। उसके बाद कुछ भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी नाइट क्रीम वगैरह भी लगाने की ज़रूरत नहीं है और ऐसे ही आप सो जाइए। जब हम सो रहे होते हैं ना तो स्किन हमारी रेस्ट कर रही होती है, तभी स्किन की पोषण की ज़्यादा आवश्यकता होती है। स्किन को अच्छे से जब पोषण मिलता है तो सुबह बहुत ही खिला खिला चेहरा दिखता है, साथ में बहुत ही ज़्यादा निखार और चमक, जिससे स्किन ऐसे ही चमकदार दिखने लग जाती है और कोई प्रॉब्लम्स जो भी है स्किन पे वो सब धीरे धीरे ख़त्म होने लग जाएगी इस सीरम से। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को आज का मेरा ये वीडियो, आज की होम रेमेडीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। तो अभी गर्मियाँ शुरू हो रही है, ठंडियाँ ख़त्म हो रही है, तो ये जो बीच का जो प्रोसेस होता है ना मौसम चेंजिंग वाला, उसके लिए ये सीरम बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। स्पेशली ड्राई स्किन वालों के लिए भी काफ़ी ज़्यादा बेस्ट है। तो आप देख पा रहे हैं किस तरीके से हमने स्किन पे मसाज करी है, किस तरीके से ये सीरम हमने अप्लाई किया है और उसके बाद जो फेस पे ग्लो आया है, जो स्किन पे चमक आया है, वो कैसे है वो बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग खुद हमें कमेंट करके बताइएगा कितना ज़्यादा ये वर्क किया है हमारे स्किन पे और आप लोगों को कैसा लगा मेरा आज का वीडियो। तो प्लीज़ एक कमेंट कर दीजिएगा। और हाँ, यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much. Please अपना प्यार, अपना सपोर्ट बनाए रखिए, ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहिए और अपना ख्याल रखते रहिए, अपने स्किन का ख्याल रखते रहिए। Thank you so much for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ, वीडियो को लाइक कर दीजिए।